तुर मॉनिंग दोस्तों मैं हूं वीबी टेक्टनों से अपना एफार 900 बैंड जिलर मशें सब्सक्राइब काफी सारे नाम है तो इसमें देखिए जीपर लोग जैसे रहता है मैं आपको दिखा देता हूं यह यह देखिए लोक है यह है ना इसमें आपको सिल्ट करना यह हो जाएगा बाकि नॉर्मली क्या है कोई भी पावुच है अघरबती का है यह डिटरजन पावडर है कि बैग है कोई भी है वो आपको इजीली सिल्ट कर देगा इसमें वर्तिकल चैने तो वर्तिकल मॉडल भी है यह वह औरे जनरल है किसे काम करता है बहुत मार्केट से कम रेट में यहां से मिल जाएगा इसमें इम्रजंशी पूआव बटन भी दे दिया हैं धीक और यहां पे पर हीटिंग का मीटर भी ले दिया है और इसमें आपकी रिकॉर्मेंट के हिसाब से कम जादा रख सकते हैं और यहां पे लग जाएगा तो इजी लिए आप पाउस को रखके काम कर सकते हैं मतलब काफी कम रेट में अपना पैकिंग का धंदा आप चालू कर सकते हैं इसे डिस्केशन में हम उमारा एड दिशन लगते हैं वह आपको पुरा सिल करके दिखाते वन बाई वन ठीक है चलिए यहां पर रेडी टूई हीट है यहां से आपको ऐसे लगा देना है कि अब देख सकते बुरा कि पोड़े टम उसको रहने देने के बाद जैसे वह हो जाएगा एकदम हो जाएगा आपको प कि कम ज्यादा कर सकते हैं आप tis के पुरा पाउस से आएगा जिप लोग आपको कर देना है पहले उसके बाद आपको सिल कर देना है कि यह पुरा जीप लोग हो गया ठीक है और यह आपको यहां से सिल कर सकते हैं कि देख सकते हैं आपनों को पता भी नीच लेगा एक दम प्रॉफेशनल वेस्ट है कि बोट साइड कि देख सकते हैं पूरा कि पूरा सिल हो गया देखिए कि दिखते हैं यहां पर यंडल भी दे दिया है देखिया फुटा वाला फिर भी उसको पेक करके देखते हैं कि देख सकते हैं इसली सिल हो जाएगा इसको डोनों साइट देखते हैं पुरा यह देखिए थोड़ा बड़ा पाउच है फिर भी इसमें पेक हो जाएगा आपको करना पड़ेगा क्या कि नीचे से उसको होल्ड करना पड़ेगा थोड़ा तो ऐसे पेक कर सकते हैं बाकी अधिक जानकर ही चाहिए तो निचे डिस्क्रिशन में हमरा एड्रेस और कॉंटक नंबर भी दे दिया है आप दारिक हमें कॉंटक कर सकते हैं ठीक है अब यह लाश्ट बटनोट लिस्ट यह भी दिखा देते आपको एक दम अच्छी तरह से पेक हो जाएगा पर इसको आपको केची से काटना ही पड़ेगा खुलेगा नहीं है ठीक है तो निचे डिस्क्रिशन में हमरा एड्रस और कॉंटक नंबर दे दिया है आप दारिक में कॉंटक कर सकते हैं या कॉल बीच फोड़ सकते हैं ठीक है अब